हेलो एवरीवन आईए आज हम अपने सोलर सिस्टम के एट प्लैनेट्स, नेचरल सेटेलाइट्स, सेलेस्टियल बॉडीज, लाइक एस्टरोइट्स, कॉमेट्स एन्ड मिट्रोइट्स के बारे में जानेंगे एस्टरोणोमर्स ने प्लैनेट्स को डिफरेंट ग्रुप में डिवाइड किया है वो प्लैनेट्स जो एस्टरोइट बेल्ट में सिच्वेटेड हैं, वो हैं मर्क्यूरी, वीनस, अर्थ, एंड मार्स, और कॉल्ड दा इनर प्लैनेट्स, इन्हें टेरेस्ट्रियल प्लैनेट्स भी कहा जाता है क्योंकि इनके स्ट्रक्शर अर्थ के सिमिलर होते हैं, एक्सेप्ट मर्क्यूरी, एंड दे है रॉकी कमपोजीशन, जुपिटर, सैटर्ण, यूरेनस और नेप्ट्यून आर कॉल्ड दा आउटर प्लैनेट्स, इन्हें जोवियन प्लैनेट्स भी कहा जाता है क्योंकि इनके स्ट्रक्शर जूपिटर के सिमिलर होते हैं, इस वीडियो को मैंने टू पार्ट्स में डिवाइड किया है, ये फर्स्ट पार्ट है जिसमें हम सिर्फ अपने एट प्लैनेट्स के बारे में समझेंगे, तो आईए शुरू करते हैं, सन के चारो तरफ प्लैने सरकल में हैं, तो आईए इन प्लैनेट्स के बारे में जानते हैं, सबसे पहले हम मर्क्यूरी के बारे में समझेंगे, क्योंकि हमारे सोलर सिस्टम में ये सन के सबसे निर्ष्ट है और स्मॉलेस्ट प्लैनेट है, यह अपने एक्सेस पर वन रोटेशन 59 डेज में और अपने और्बिट पर सन के चारो तरफ वन रेवल्यूशन 88 डेज में कम्प्लीट करता है इसका डाया मीटर 4850 किलो मीटर है यहां दिन में मैक्सिमम टेमप्रेचर 430 डिगरी सेलसियस और रात में माइनस 220 डिगरी सेलसियस तक मार्क किया गया है ग्रेविटी के वीक फोर्स की वज़े से मरक्यूरी के सर्फेस पर एडमस्पियर नहीं पाया जाता है सन से इसका एबरेज डिस्टेंस 67.904 मिलियन किलो मीटर है लाइक अर्थ, इट हैस नो मून और नेचरल सेटलाइट वीनस, वीनस इस दा सेकेंड प्लैनेट अवे फ्रॉम दा सन सन और मून के अलावा, इसकाई में वीनस भी सबसे ब्राइटेस्ट अबजेक्ट है पहले अपियर होता है, and before the sun rises, यह सबसे लास्ट में डिस अपियर होता है इसलिए इसे morning and evening star भी कहा जाता है It is one of the most hottest planet of our solar system यहां का maximum temperature up to 480 degree Celsius मार्क किया गया है इसका diameter 12,140 km है, which is quite similar to Earth Sun से इसका average distance 108.12 million km है यह अपने axis पर one rotation 243 days में और अपने orbit पर sun के चारों तरफ one revolution 225 days में complete करता है It spins the opposite direction of Earth The atmosphere of Venus is made up of mainly carbon dioxide and thick clouds of sulfuric acid It also has no moon or natural satellite Earth Earth is the third planet from the sun इसके surface का पानी और इसकी gases यहां की atmosphere को form करते हैं और Earth's surface को comfortably warm and moist रखते हैं यहां का lowest temperature minus 88 degree Celsius and highest temperature 57.7 degree Celsius मार्क किया गया है इसका diameter 12,756 km at equator है यह अपने axis पर one rotation 23 hours 56 minutes 10 seconds में और sun के चारों अपने orbit पर यह one revolution 365 days 6 hours 9 minutes 10 seconds में complete करती है It has one moon or natural satellite Mars Mars is the fourth planet from the sun It is almost as tilted as Earth इसके red color के कारण इसे red planet भी कहा जाता है The atmosphere of Mars is much thinner than Earth Its atmosphere contains 95% carbon dioxide and 1% oxygen In winters, Mars का average temperature minus 60 degree Celsius and in summers it may reach up to 20 degree Celsius इसका diameter 6790 km है यह अपने axis पर one rotation 24 hours 37 minutes में और sun के चारों और अपने orbit पर one revolution 687 days में complete करता है It has two moons named Phobos and Deimos Sun से इसका distance 209.35 million km है Jupiter Jupiter is the fifth planet from the sun and the largest in the solar system यह mostly hydrogen and helium gas से बना है And it has no oxygen It can be seen by naked eyes from Earth इसका diameter 1,042,600 km है Sun से इसका distance 768.7 million km है यह अपने axis पर one rotation 9 hours 50 minutes में और sun के चारों और अपने orbit पर one revolution 11.9 years में complete करता है It has 63 known moons यहां का maximum temperature minus 148 degrees Celsius मार्क किया गया है Saturn Saturn is the sixth planet from the sun and the second largest in the solar system Saturn का most distinctive feature इसका ring system है जो entirely water ice and trace component से बने है इसका diameter 1,20,200 km है यह अपने axis पर one rotation 10 hours 14 minutes में और sun के चारों और अपने orbit पर one revolution 29.5 years में complete करता है इसका maximum temperature minus 170 degrees Celsius है It has 62 known moons Sun से इसका distance 1.4938 मिलियन किलो मेटर है Uranus Uranus is the planet which is seventh in order of distance from the sun इसे विलियम हरशेल के द्वारा 1781 में discovered किया गया था इसे as a ice yard planet referred किया जाता है इसका diameter 49,000 km है यह अपने axis पर one rotation 24 hours में और sun के चारों और अपने orbit पर one revolution 84 years में complete करता है It has 27 known moons यह sun से 2.9599 बिलियन किलो मेटर दूर है यहां का maximum temperature minus 200 degrees Celsius है Neptune Neptune is fourth largest and eighth major planet in order of increasing distance from the sun इसका atmosphere mainly hydrogen and helium gas से बना है but the presence of 3% methane gives the planet its striking blue color इसका diameter 50,200 km है यह अपने axis पर one rotation 23 hours में और sun के चारों और one revolution 168.8 years में complete करता है इसका maximum temperature minus 210 degrees Celsius है It has 13 moons Sun से इसका distance 4.4763 बिलियन किलो मेटर है तो यह था हमारे solar system के eight planets के बारे में detailed description इस वीडियो के अगले पार्ट में हम solar system की celestial bodies, asteroids, meteorites और comets के बारे में समझेंगे So friends, अगर आपको यह वीडियो helpful लगा हो तो प्लीज इसे like करें, comment section में अपने views बताएं, इसे जदा से जदा शेयर करें और मेरे चैनल को subscribe करें Thank you